भाइयों और बहनों, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग यूपी से रिलेटेड 100 महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये वीडियो यूपी पुलिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि उनका जो एग्जाम है वो 4 और 5 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, तो आप लोग जो है इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और दोस्तों हज़ार लाइक्स का टारगेट है तो आप लोग हज़ार लाइक्स देने में सहायता करिएगा। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस जनवरी 1950 को जो है मनाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी है? तो ये सबको ही जानता है, ये लखनऊ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा कौन सी है? तो राजकीय भाषा जो है पहला है हिंदी और दूसरा है उर्दू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री जो है वो श्री गोविंद वल्लभ पंत जी थे। कौन थे? श्री गोविंद वल्लभ पंत जी। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो श्री योगी आदित्यनाथ जी जो है अभी वर्तमान जो है हम लोग के चीफ मिनिस्टर है उत्तर प्रदेश के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर। ठीक है, कितना है? दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? कानपुर है, सबको पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन से हैं? दोस्तों उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख लोक नृत्य जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस है वो है रासलीला, नौटंकी, थाली, पैता, झोरा इत्यादि। ठीक है, तो आप लोग जो है ये प्रमुख लोक नृत्य है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नदियां कौन सी है? दोस्तों उत्तर प्रदेश से जो बहने वाली प्रमुख नदियां हैं वो है गंगा, यमुना, गंडक, गोमती, सरयू। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, दे देगा आपको चार ऑप्शन में से कोई एक ऐसा ऑप्शन दे देगा जो कि जैसे कि सोन नदी जो कि उत्तर प्रदेश से नहीं बहती है। ठीक है, तो इस इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन को किसी भी तरीके से घुमा के पूछा जा सकता है। चार ऑप्शन में से पूछ देगा कि इनमें से कौन सी नदी है जो कि उत्तर प्रदेश से नहीं बहती है, तो उस टाइम आप लोग ध्यान रखिएगा। इसलिए सब नदियों को जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है आप लोग की कौन सी नदी जो है वो बहती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊनी वस्त्रों की प्रसिद्ध लाल इमली मिल कहाँ पर है? तो दोस्तों ऊनी वस्त्रों के लिए जो फेमस है लाल इमली मिल वो कानपुर में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की किस जनजाति का वर्ण विभाजन हिंदू जैसा है? तो किसका है? बुक्सा। किस जनजाति का है? बुक्सा जनजाति का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ पे है राज्य में? तो वो है इलाहाबाद में। कहाँ पे है? इलाहाबाद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में खरीफ की बुआई का समय कौन सा है? ठीक है, तो राज्य में खरीफ की बुआई के समय कौन सा है? जून और जुलाई, ठीक है, कौन सा है? जून और जुलाई। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों ये GK है आप लोग के लिए और बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, ठीक है, बहुत ही कारगर साबित होगा I hope. और यूपी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे मैं सभी आप लोग के लिए उपलब्ध कराऊंगा, तो आप जो है हमारे साथ बने रहिएगा। मैं रोज़ एक ऐसा ऐसा टॉपिक, एक दो करके टॉपिक आपके लिए लेके आऊँगा जो कि आपकी यूपी पुलिस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में उत्तर प्रदेश गोसेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो कब हुई थी? 1999 में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सीमा किस देश की सीमा रेखा को स्पर्श करती है? तो किसको? ये सबको पता है कि ये नेपाल देश को जो है स्पर्श करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में गंगा नदी कहाँ प्रवेश करती है? कहाँ प्रवेश करती है? सहारनपुर में। कहाँ पे? सहारनपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1925 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? तो कहाँ हुआ था 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था वो हुआ था कानपुर में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो दोस्तों आंवले का उत्पादन जो है उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक होता है प्रतापगढ़ में। कहाँ होता है? प्रतापगढ़ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में भूर भालू के टीले कहाँ पाए जाते हैं? ठीक है, कहाँ पे? राज्य में भूरे भालू के टीले कहाँ पाए जाते हैं? तो गंगा के मैदानी क्षेत्र में। कहाँ पे? गंगा के मैदानी क्षेत्र में जो है ये पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले स्वाधीनता संग्राम में बरेली में इसका नेतृत्व किसने किया था? ठीक है, पहले स्वाधीनता संग्राम में बरेली से कौन नेतृत्व किया था? तो वो थे खान अब्दुल खान। ठीक है, कौन? खान बहादुर खान। खान बहादुर खान जी जो थे वो पहले स्वाधीनता संग्राम में बरेली से जो है नेतृत्व किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कब की गई थी चीनी लिमिटेड की स्थापना? तो वो की गई थी 1971 में। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर भारत की बात की जाए तो सर्वाधिक चीनी उत्पादन कौन करता है? तो वो यूपी करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक होने वाले आम की प्रजाति है तो वो कौन सी है? दशहरी। और दशहरी सर्वाधिक कहाँ पे जो है वो हो रही है? वो उत्तर प्रदेश में जो है सर्वाधिक उत्पादन होता है इसका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। कब हुई थी? 2000 ईस्वी में। कब हुई थी? 2000 ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतवा नदी पर निर्मित राजघाट बांध परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो ये जो परियोजना है बेतवा नदी पर निर्मित राजघाट बांध परियोजना जो है ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की जो है संयुक्त परियोजना है, यानी ये दोनों जो है राज्य एक साथ मिलकर इस परियोजना को चला रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में खनिज विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो खनिज निगम की स्थापना कब हुई थी उत्तर प्रदेश में? तो वो हुई थी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदौसी ताप विद्युत केंद्र राज्य के किस जिले में है? चंदौसी ताप विद्युत केंद्र कहाँ पे है? तो वो है मुरादाबाद। कहाँ पे स्थित है? मुरादाबाद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस देश के सहयोग से ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना की गई थी? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है और I hope कि ये क्वेश्चन जो है आपका यूपी पुलिस में भी पूछा जा सकता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि ओबरा ताप विद्युत केंद्र किसकी सहायता से बनाया गया था? पूर्वी सोवियत संघ। किसके सहयोग से? पूर्वी, पूर्व सोवियत संघ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों आप लोग जो है नंबर पे ध्यान मत रखिएगा, क्योंकि नंबर जो है ये मैंने बहुत पहले आप लोग के लिए तैयार किया था बट अपलोड नहीं कर पाया था। ठीक है, तो आप लोग नंबर पे ध्यान मत दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गैस पर आधारित आंवला ताप विद्युत परियोजना उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? गैस पर आधारित आंवला ताप विद्युत परियोजना कहाँ पे है? ये है बरेली में। कहाँ स्थित है? बरेली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2001 से 2011 के मध्य राज्य के जनघनत्व में कितनी वृद्धि हुई है? तो कितनी वृद्धि हुई? 138 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, 138 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर 2001 से लेकर 2011 के मध्य जो <clears throat> जन घनत्व है उसमें वृद्धि हुई है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियाँ सोनाकर एवं कैमूर किन जिलों में स्थित है? सोनाकर और कैमूर जो पहाड़ियाँ हैं वो कहाँ पर स्थित है? ये मिर्जापुर और सोनभद्र में। कहाँ पर स्थित है? मिर्जापुर व सोनभद्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में किस वर्ष ऑपरेशन फ्लड एक शुरू हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में। और ये दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत सारे एग्जामों में पूछा जा चुका है और I hope कि ये पूछा जाएगा, ठीक है। यूपी पुलिस में आप लोग के पूछा जाने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। चलिए, तो ये कब हुआ था? ऑपरेशन फ्लड एक की शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है गोरखपुर में। कहाँ पे स्थित है? गोरखपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चिकन पर गोटे के काम व जारी के लिए राज्य का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? चिकन पर गोटे के काम व जरी के लिए राज्य का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो वो है लखनऊ, ठीक है। कौन सा जो शहर जो है प्रसिद्ध है वो है लखनऊ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु गणराज्य में किस स्थान पर हुआ था? ये हुआ था लुम्बिनी में। दोस्तों गौतम बुद्ध से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो <clears throat> यहीं पे हुई थी, तो आप लोग ध्यान रखिएगा कहाँ पे, कपिल सॉरी लुम्बिनी में, ठीक है। कपिलवस्तु गणराज्य में किस स्थान पर हुआ था? कपिलवस्तु के किस स्थान पर हुआ था? वो हुआ था लुम्बिनी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध गौ सॉरी बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु गणराज्य में किस स्थान पर? सॉरी ये क्वेश्चन जो है रिपीट हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रशेखर आजाद किस पार्टी के सदस्य थे? ठीक है, ये थे हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन सेना में थे। कहाँ से थे ये? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन सेना। और चंद्रशेखर आजाद कहाँ से बिलोंग करते थे? ये उत्तर प्रदेश से जो है बिलोंग करते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में खेलकूद परिषद का गठन किस शहर में किया गया है? तो ये लखनऊ में किया गया है। कहाँ पे? लखनऊ में किया गया है खेलकूद परिषद का गठन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1925 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था? ये क्वेश्चन फिर से हमको लग रहा है रिपीट हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की किस जनजाति का वर्ण विभाजन? ये क्वेश्चन दोस्तों हमको लग रहा है ये रिपीट हो रहा है। चलिए यहाँ से देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी तथा इलेक्ट्रोप्लेटिंग में किसका प्रयोग किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? ये किया जाता है सोने का, ठीक है। फोटोग्राफी और इलेक्ट्रोप्लेटिंग में किसका प्रयोग किया जाता है? तो सोने का। थोड़ा सा जीके भी आ गया है दोस्तों यहाँ पे।
तो कोई भी चीज़ खराब नहीं होता है, जान के रखिए, बहुत ही काम के लायक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जनसंख्या घनत्व के अनुसार उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? किसके अनुसार? जनसंख्या घनत्व के अनुसार, ध्यान रखिएगा। तो जनसंख्या घनत्व की अगर बात की जाए तो उसमें जो है चौथा स्थान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दरिया बनाने के केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो दरिया जो है बनाने के केंद्र कहाँ पे है? आगरा, इटावा और बरेली में। कहाँ है? इटावा, आगरा और बरेली। ठीक है, एक ऑप्शन दे देगा, लखनऊ भी दे देगा, और इन पूछेगा इनमें से कौन सा जो है दरिया बनाने का स्थान नहीं है यूपी में, तो आपको कौन सा मानना है? लखनऊ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी में किस रसायन की मात्रा रहती है? तो जलोढ़ मिट्टी में जो है पोटास एवं चूना की मात्रा बहुत अधिक रहती है। और ये प्रश्न इसलिए जरूरी है क्योंकि उत्तर प्रदेश के बहुत सारे इलाकों में जलोढ़ मिट्टी की बहुत ज़्यादा प्रधानता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? देश में उत्तर प्रदेश राज्य का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? तो ये पांचवा है। ठीक है, किसकी दृष्टि से? क्षेत्रफल की दृष्टि से, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के उपरांत पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? तो, तो कहाँ पर दिया था दोस्तों? सारनाथ में। कहाँ दिया था? सारनाथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में काशीराम कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बांदा में बनाया। कहाँ पे? बांदा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में चूड़ी उद्योग कहाँ पे है? तो चूड़ी उद्योग फिरोजाबाद में है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष उत्तर प्रदेश राज्य चीनी निगम लिमिटेड की स्थापना की गई थी? तो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा व यमुना नदियों का वह भाग जहां नदियों की बाढ़ का जल नहीं पहुंचता है वहां का मिट्टी क्या कहलाती है? फिर से एक बार क्वेश्चन पढ़ लेता हूं। गंगा व यमुना नदियों का वह भाग जहां नदियों की बाढ़ का जल नहीं पहुंच पाता है वहां की मिट्टी क्या कहलाती है? तो वहां की मिट्टी जो है बांगर मिट्टी कहलाती है। क्या, कौन सी मिट्टी कहलाती है? बांगर। और ये क्वेश्चन इसलिए आ रहे हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जो है अभी यूपी में जलोढ़ मिट्टी की प्रधानता है, इसी कारण से जो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में सिलखड़ी का प्रमुख खनन क्षेत्र कौन सा है? तो हमीरपुर एवं झांसी में जो है बहुत अधिक मात्रा में सेलखड़ियाँ जो है पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेदी महाजनपद राज्य की राजधानी निम्न में से कौन सी है? तो कौन सी है? शुक्तिमती। कौन सी है? शुक्तिमती। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटास लवण खनिज राज्य में सर्वाधिक कहाँ से प्राप्त होता है? क्वेश्चन क्या है, पोटास लवण जो है खनिज वो राज्य में सर्वाधिक कहाँ से प्राप्त होता है? तो वो कानपुर और गाजीपुर से। कहाँ से? कानपुर व गाजीपुर से है पोटास लवण की बहुत अधिक मात्रा प्राप्त होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का अभिलिखित वन क्षेत्र कितना प्रतिशत है? तो ये है zero point zero six eight eight. कितना है? Zero point zero six eight eight. Important question है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुणाल काल में मथुरा किस धर्म का एक समृद्ध केंद्र था? कुषाण काल में मथुरा किस धर्म का एक समृद्ध केंद्र था? वो था जैन धर्म का, ठीक है। किस धर्म का था प्रमुख केंद्र? जैन धर्म का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्योतिषाचार्य वाराहमिहिर की जन्म स्थली कौन सी है? तो ये है काम्पिल्य। कहाँ पे है? काम्पिल्य, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक होने वाले आम की प्रजाति है दशहरी। ये अभी रिपीटेड क्वेश्चन हो गया है और रिपीटेड के लिए मैं माफ़ी माँगता हूँ आप लोग के लिए, नेक्स्ट टाइम से ये ऐसा नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना हुई थी? तो कौन सी थी वो? नवाबगंज पक्षी विहार। नवाबगंज पक्षी विहार कौन सी थी? नवाबगंज पक्षी विहार, ध्यान रखिएगा। सर्वप्रथम जो है पक्षी विहार की यही स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की, ये क्वेश्चन रिपीटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के किस शहर में उर्दू कवि मिर्जा गालिब तथा संगीतज्ञ उस्ताद फैयाज खां का जन्म हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कहाँ हुआ था? आगरा में हुआ था इनका जन्म, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शहर सॉरी किस नहर पर खातिमा शक्ति केंद्र स्थापित है? किस नहर पर खातिमा शक्ति केंद्र स्थापित है? वो है शारदा नहर। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। शारदा नहर पर भी जो है खातिमा शक्ति केंद्र स्थापित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस खनिज का उत्पादन झांसी व हमीरपुर से होता है? तो ये जो है झांसी और हमीरपुर से जो है पायरोफेल्साइट जो है वो प्राप्त होता है, पायरोफेल्साइट, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जुलाहा दंपति नीरू और नीमा द्वारा किस संत का पालन पोषण किया गया था? तो किसका किया गया था? वो थे कबीरदास। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप लोग के लिए याद रखिएगा कि नीरू और नीमा द्वारा किसका पालन पोषण किया गया, तो कबीरदास जी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूना पत्थर के भंडार में उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? चूना पत्थर के भंडारण में देश में यूपी का कौन सा स्थान है? तो वो है दूसरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य की सबसे अधिक सीमा किस राज्य से लगती है? तो किस राज्य से जो है उत्तर प्रदेश की सीमा सर्वाधिक लगती है? तो ये है मध्य प्रदेश से। किससे? मध्य प्रदेश से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में खेलकूद परिषद का गठन कब हुआ था? तो राज्य में खेलकूद परिषद का जो गठन है वो हुआ था 1955 से 56 के बीच में। कब हुआ था? 1955-56 के बीच में। तो आप लोग जो है ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में विशु पंचोई व दियाई उत्सव किस जनजाति के द्वारा मनाए जाते हैं? राज्य में विश्व पंचोई व दियाई उत्सव किस जनजाति के द्वारा मनाए जाते हैं? तो ये है जौनसारी, ठीक है, जौनसारी जो जनजाति है उसके द्वारा जो है मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पूर्व से पश्चिम का विस्तार है कितना है? तो पूर्व से पश्चिम की जो दूरी है वो कितनी है? 650 किलोमीटर। कितनी है? 650 किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार उत्तर प्रदेश में राज्य स्तरीय खेल का आयोजन कब हुआ था? तो राज्य स्तरीय खेल का जो शुरुआत हुआ था उत्तर प्रदेश में वो हुआ था आपका 2005 से 2006 के बीच में। कब हुआ था? 2005-6 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में कोयला उत्पादन होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, आप लोग जो है ध्यान रखिएगा। मिर्जापुर कहाँ से जो है कोयला उत्पादन जो है उत्पादन होता है, ठीक है, कहाँ पे? तो ये मिर्जापुर में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सबसे कम वर्षा होती है? तो कहाँ होती है? पश्चिम गंगा मैदान। कहाँ में होती है? पश्चिमी गंगा के मैदान में। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कितनी कम है? तो ये कितनी कम है राष्ट्रीय औसत से? ये है 4.32%। कितनी है? 4.32%। दोस्तों क्वेश्चन किसी भी तरीके से आप लोग से घुमा फिरा के जो है पूछा जा सकता है, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ आप लोग क्वेश्चन को गौर से पढ़िए और ध्यान से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के मैनपुरी जिले में कौन सा पक्षी विहार है? तो कौन सा पक्षी विहार है मोनपुरी मैनपुरी जिले में? तो ये है समान पक्षी विहार। कौन सा है? समान पक्षी विहार।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सुरहाला सुरहाताल पक्षी विहार राज्य में स्थित है। ठीक है, कहाँ पे है? सुरहाताल पक्षी विहार। सुरहाताल पक्षी विहार थोड़ा नाम दोस्तों अजीब अजीब है, तो कहाँ पे है? तो ये बलिया में। कहाँ पे है? बलिया में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो दो हज़ार एक की तुलना में वर्ष 2011 में उत्तर प्रदेश की साक्षरता में कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई? तो कितनी प्रतिशत वृद्धि हुई है? Thirteen point thirty six. कितनी हुई है? Thirteen point thirty six प्रतिशत की जो है वृद्धि हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर वैदिक काल में उत्तर प्रदेश को कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मध्य देश। क्या कहा जाता था? मध्य देश। उत्तर वैदिक काल में। किस काल में? उत्तर वैदिक काल में। ठीक है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि किस काल में क्या कहा जाता था ये, ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्य में काशी विद्यापीठ स्थापित कब हुआ था? तो राज्य में जो है काशी विद्यापीठ की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1921 में। कब हुई थी? 1921 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कबीरदास व रैदास किस गुरु के शिष्य थे? तो किसके शिष्य थे? ये रामानंद के शिष्य थे। किसके शिष्य थे? रामानंद जी के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है परमाणु विद्युत केंद्र राज्य में कहाँ स्थापित है? परमाणु विद्युत केंद्र राज्य में कहाँ स्थापित है? तो ये नरोरा में स्थित है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? ठीक है, जो न्यूनतम जनसंख्या वाली जनजाति है वो है वनरावत। ठीक है, और ये दोस्तों बहुत ही कम देखने को मिलती है ये जनजाति। ठीक है, कौन सी है? वनरावत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? तो ये है महोबा। महोबा जो जिला है इसकी जनजाति जो है जनसंख्या बहुत ही कम है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में वन निगम कब स्थापित किया गया था? तो उत्तर प्रदेश में जो है वन निगम की स्थापना 25 अक्टूबर 1974 को हुई थी। कब हुई थी? 25 अक्टूबर 1974 को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के किस जिले में बैगा जनजाति निवास करती है? बैगा जनजाति जो है वो कहाँ निवास करती है? सोनभद्र में। ठीक है, कहाँ पे बैगा जनजाति की जो निवास स्थल है वो है सोनभद्र। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है महाजनपद, महाजनपद काल में पांचाल देश की राजधानी कौन सी थी? तो ये है अहिच्छत्र। कौन सा है? अहिच्छत्र। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग जो है ध्यान रखिएगा। चलिए ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है तांबा मुख्य रूप से किन चट्टानों में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अग्नि व परतदार चट्टान जो होते हैं उसमें जो है तांबा मुख्य रूप से पाया जाता है। चलिए <clears throat> दोस्तों हज़ार लाइक्स का टारगेट है, आप लोग से विनती है कि यार प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। चलिए चलते हैं, और अगर कोई मेरे दोस्त नए आए हैं हमारे चैनल में तो उनसे विनती है कि आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप लोग को जो है नोटिफिकेशन अप टू डेट जो है मिलता रहे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 10 मई अठारह सौ सत्तावन में आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जो है आंदोलन की शुरुआत कहाँ से, तो वो मेरठ से हुई थी। जो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, ठीक है, वो कहाँ से शुरू हुआ था? वो हुआ था मेरठ से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कवि को अकबर ने कविराज की उपाधि दी थी? तो किसे दी थी? बीरबल, ठीक है। और बीरबल जी कहाँ से निवास करते थे? ये उत्तर प्रदेश से रिलेटेड थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक किस तिलहन उत्पादन होता है? किस तिलहन का जो है उत्पादन होता है? वो सरसों का, ठीक है। और ये राज्य में सर्वाधिक है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक किस तिलहन का उत्पादन होता है? वो सरसों का जो है सर्वाधिक उत्पादन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले को कितने राज्य स्पर्श करती है? तो कितने राज्य जो है स्पर्श करती है? चार, ठीक है, चार राज्य जो है सोनभद्र जिले को जो है स्पर्श करती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट बहुत सारे जगह पे ये पूछा गया है। चलिए ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक द्वारा कौशाम्बी के स्तंभ लेख को प्रयोग में प्रयाग सॉरी प्रयाग में स्थापित किया गया था? एक बार फिर से क्वेश्चन को पढ़ लेता हूँ। किस शासक द्वारा कौशाम्बी के स्तंभ लेख को प्रयाग में स्थापित किया गया था? तो ये अकबर द्वारा जो है ये इसे जो है स्थापित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलिका बालू खनिज का उत्पादन किस जिले से होता है? तो ये होता है इलाहाबाद से। कहाँ से होता है? इलाहाबाद से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य की कुल जनसंख्या में से महिलाओं की जनसंख्या कितनी है? तो महिलाओं की जनसंख्या की अगर हम लोग बात करें तो ये है नौ करोड़ उनचास लाख पचासी हजार। कितनी है? नौ करोड़ उनचास लाख पचासी हजार बासठ, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आप लोग जो है लगभग में याद रख सकते हैं कि नौ करोड़ उनचास लाख, ठीक है, इतना याद रखने से भी आप लोगों का काम चल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, राज्य किन फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादक है? तो यह है आलू व गन्ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में केंद्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय उद्यान जो है कहाँ पे स्थित है? वो है लखनऊ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पक्षी विहार बलिया जिले में स्थित है? तो बलिया जिले में जो है सुरहाताल पक्षी विहार, सुरहाताल पक्षी विहार जो है ये <clears throat> Ballia जिले में जो है स्थित है। थोड़ा सा नाम अजीब है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाबर की तंग पट्टी उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है भाबर की तंग पट्टी जो है ये है तराई क्षेत्र में। कहाँ पर स्थित है? तराई क्षेत्र में। तो <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सवाई व समसई नामक लंबी घास का उपयोग मुख्य रूप से किसमें जो है होता है? तो ये कागज उद्योग में जो है इसका बहुत ही अधिक प्रयोग होता है। क्या नाम है? जो घास, प्रमुख घास है, ये इसका नाम है सवई व समसई, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के नरसिंह यादव ने राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक जीता है, उनका संबंध किस खेल से है? दोस्तों जो नरसिंह यादव जी है वो राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीते हैं और वो किस खेल से संबंधित है? उनका जो संबंध है वो है कुश्ती से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और आगे भी दोस्तों जो यूपी पुलिस से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं मैं आप लोगों को उपलब्ध कराता रहूँगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।